हेलो फ्रेंट्स बवादे के मुताबक हाजे रोएक नए एपिसोड के साथ अब तक आपने देखा जुआंग जंगल में सो रहा था और एक अजीब सी आवाज सुनके बाहर देखता है वहाँ यू की पूरा फैमिली खड़े होके हस रहे थे जुआंग उन्हें देखके सर्प पहले की सीन दिखाता है जब यू की माँ उसे जबरदस्ती उठाती है और बोलती है चलो माउंटेन पे चलते हैं जुआंग के पास जाएंगे यू पूछती है मगर क्यों मुझे सोने दो ना माजी बोलते हैं क्या तुम अपने बैफ्रेंट को मिस नहीं करते चलो ना चलत हैं फिर अपकर सिन दिखाता है जहां पर सारे एक साथ खाना खा रहे थे खाना खाते डाइम मां उन दोनों की एक फोटो क्लिक कर लेती है फिर यू और जुआंग केप को जाते हैं वहां के आनुवा पोधे पर फ्लावर हो गये थे उन्हें देखने वो दोनों उस फ्लाव के और घूम जाती है दोनों एक दूसरे के बहुत करीब आ जाते हैं उसके बाद जुआंग और यू एक अलाग ही दुनिया को चले जाते हैं और जुआंग यू के और करीब आने लगता है किस करने के लिए तबी पीछे से जियान आवाज देता है मिस यू यू थोड़ी दूर जाके बोलती है क्या हुआ जियान बोलता है आप दोनों भी यहां पर यू बोलती है इतनी जल्दी क्यों आए अब तो सुबह हुई भी नहीं दिन में आते जियान घड़ी देखके बोलता है अभी 9 अधाली थी जुदा उसे पकडलेता है वो जुदा का हाथ छोड़ा के भाग जाता है जब यू क्याम के पास आती है वो देखती है मां और पापा कुछ बाते हैं वो उनके पास जाके बोलती है इसे कौन से बात है जो मैं नहीं सुन सकती और उस बाहर के लड़के को आप बोलना चाहते हो मा जी बोलते हैं क्या बाहर का लड़का कौन उसे तुम बाहर का लड़का किसे बोल सकते हो वो तो अपना है यू बोलती है अच्छा वो अपना है और मैं पराया पापा यू को उदास्ते के बोलते हैं यू को बोल दो मा बोलती है ठीक है बोलती हूँ लेकिन तुम प्रमिस करो कि तुम मुझे जुआंग के साथ बात करने के लिए मना नहीं करोगे फिर बोलती है अरे मेरी वो जो दोस्त है न जो मेरे साथ द्यांस करते हैं वो ना कुछ दिनों से डैंस करने आये ही नहीं जब मैं पता लगाने की कोसिस की तो पता चला उनके ग्रेप पगीचे में कीडे हो गए और हमारी गाओं में तो सारे अर्गानिक फ्रोट्स होते हैं हम मेडिसिन नहीं डाल सकते तो मैं सोच रही थी जुआंको बोलो उन्हें हेल्प करने के लिए यू बोलती अच्छा ये बात है तो बोलनी चाहिए न तुम छुपा क्यों रहे हो मा जी बोलते है तुम हमेसा बोलते हो कि उसे काम है उसे ये करना है वो करना है उसे परिसान मत करो इसी लिए फिर यू बोलती है ठीक है मैं बोल दूंगी जुआंको तभी उसे केप के पास क्या हुआ था याद आती है वो बोलती है नहीं नहीं मा तुम बोलोगे तो अच्छा रहेगा उसके बाद वहां जुआंग और जीयन पोधा कलेट करके आगे थे उन्हें देख के यू मैं को हेल्प करने के बहाने में वहां से चली जाती है जब वो लोग घर आ जाते हैं मा जुआंग को सारी बाते बताती है तो वो हेल्प करने के लिए हां करता है उस टाइम यू उसे दूर से देख रहा था मा के साथ बाते करते हुए मा बोलती है यू यहाँ पे क्या कर रही हो सुनो जुआंग कितनी बड़ी हर्प करने वाला है हम गाउवालों को पापा को बोलो कुछ अच्छी डिस बनाए जुआंग के लिए अच्छा तो उसे खाने में क्या पसंद है यू वो सारे जीजों की नाम बोलती है जो जुआंग को कभी भी पसंद नहीं है और वहां से जाने लगती है तो मा बोलती है मैंने तो आज तक नहीं देखी जुआंग को ये सब खाते हुए पतमास लड़की तुम्हें तो मैं बाद में देख लूँगी नेक्स दिन में जुआंग और जीजान ग्रीब गारेन में थे उन्होंने अच्छे से देख के बीना पेस्टिसाइट से कीडों को केसे निकाला जाए उसके बारे में गारेन के ओनर को बताते हैं और उसके साथी साथ कुछ दिनों तक गारेन को एक्जामिन करेंगे ये भी बादा करते हैं इधर जीन के ओफिस में जब टियान आती है वहाँ चारो और फ्लावर था ये देख के टियान बोलती है वाओ इतने सारे फ्लावर आपको ये सब किस ने दिया जीन बोलता है इध इधर आओ इस डोर को चेक करो तो टियान बोलती है अरे ये डोर इतनी हेवी कैसे हो गई फिर मन ही मन सोचती है क्या ये सोच रहा है मैं कुछ काम नहीं करती सिर्फ उसे इधर उधर करती रहती हूं इसलिए मुझे ज्यादा लोट देने के लिए एक हिराक में इतनी हेवी जिया मिन के लिए करती है अरे ये नहीं कि हुआ कि यरिंग एट लैने के लिए बोला लेकिन तुम नहीं ली तो मैंने एसी डोर इंस्टेल किये जैसे तुम्हारी वाल्ड से नईस कम हो सके टियान सोचती है ये इतना अच्छा भी है मुझे तो पता नहीं था वो जियान को बोलती है सर मैं तो सिर्फ एक स्टाप हूँ मेरे लिए इतना पेसा स्पेंड क्यों कर रहे हूँ जीन बोलता है अरे ये तो कुछ नहीं मैं तो अलग स्टाप के लिए भी कुछ ना कुछ करता ही रहता हूँ और सुनो ये सारे फ्लावर ले जाना मैं तुम्हें गिप दे रहा हूँ तुम्हारे चाय के बतले टियान बोलती है अरे ये मैं नहीं ले सकती वो चाय तो मैं खुद बनाई थी और ये सब कितनी किमती लग रहे हैं जीन एक कुल दस्ते को उठा के बोलता है अरे ले लो ना तब जीन को अलरजी के बज़े से छिंक होने लगता है तियान बोलती है ठीके ठीके मैं ले लेती हूँ और वहां से बहार जाते टाइम सोचती है जीन को तो फ्लावार से इतना अलरजी है सायद ये फ्लावार उसने खरीदा नहीं है उसे किसीने गिप्ट किया है और इस जीन को ना अच्छे से पता है चीज़ों को कैसे रियूज करते है छोड़ो भी इसके चलते मुझे तो इतनी सारी क्यूट क्यूट फूल मिल गए आक्छोली वे ये सारे फ्लावार लिंडा के मना करने के बाबचुद जिन खुद तियान के लिए खरीदा था उधर रियू को दिखाती है वो अपने घर के बाहर कोल ड्रिंग्स पी रही थी वहाँ जिन आके उसके साथ बाते करने लगता है मिसीव आप यहाँ क्या कर रहे हैं क्या आप कुछ सोच रहे हैं यू बोलती है नहीं नहीं मैं तो ऐसे ही खड़ी हूँ क्या तो मुझसे मिलने आयो बोलती है नहीं तो हम दोनों मस्त है तुम्हें कुछ बेहम हो गया है फिर जियान हसते हुए बोलता है मुझे पता है अब आपको मेरा प्यार दिखाई नहीं देती लेकिन मैं अब भी आपकी वेट करना चाहूँगा यू बोलती है तुम आज कर टियान के साथ ज़्यादा मिल रहे हो क्या उसकी तरह फिलमी बाते करने लग गये हो जियान बोलता है अक्शुली मुझे सब कुछ बता है यू बोलती है क्या जियान बोलता है हाँ कल मैं जब आपके रूम के बाहर से जा रहा था तो आप दोनों की बाते मैंने सुन लिया था तुम दोनों सिर्फ कपूल होने का नाटक कर रहे हो फिर जियान बोलता है मैंने आपको पहली बार यहां पे नहीं चाय के बगीचे में देखा था तब से मैं आपको प्यार करता हूँ लेकिन बात मैं मुझे पता चला आप रफेसर के गर्फरेंड हो मैं सर्प्राइज हो गया था क्या करूँ मेरा दीमा काम नहीं कर रहा था मैं बहुत सहर था लेकिन अब जब पता चल गया है तुम दोनों के बीच में कुछ नहीं चल रहा है क्या तुम मुझे चांस दोगे यू ये सुनते ही इमोसनल हो जाती है और मुस्कुराते हुए बोलती है क्या मैं नहीं बोलने वाली जल्दी से सब्सक्राइब करो लाइक कमेंट और से यार जो करना है कर लो उसके बाद बोलूँगी तब तक के लिए बाइबाइ